नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं यश राज तिवारी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं प्रोफ़ेशनल एस्ट्रोलॉजी पर। आज मैं आप सभी के सम्मुख उपस्थित हुआ हूं निकिता जी की जन्म कुंडली का अध्ययन करने के लिए। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारा nishulk janmakundli adhyayan की सीरीज के 100 एपिसोड्स पूर्ण होने के उपलक्ष्य में कुछ लोगों का सिलेक्शन किया गया था और उन्हीं में से आज मैं दूसरी जन्म कुंडली को लेकर के आप सभी के सम्मुख उपस्थित हुआ हूँ। तो निकिता जी जिनका ये वीडियो है वो तो, जिनकी ये कुंडली है वो तो इस वीडियो को देखेंगी ही, बाकी मैं कहूँगा कि वो दर्शक जो जन्म कुंडली का अध्ययन करना सीखना चाहते हैं वो भी इस जन्म कुंडली को अपने सॉफ्टवेयर में निर्मित कर लें। फिर हम और आप मिलकर के निकिता जी की जन्म कुंडली का अध्ययन करेंगे और इनके द्वारा पूछे गए प्रश्नों के जो जवाब हैं उनको इनकी जन्म कुंडली से तलाशने का प्रयास हम करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको इनके जन्म के विवरण से अवगत करा देता हूं, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। डेट ऑफ बर्थ इन्होंने दिया हुआ है सेकेंड ऑफ दिसंबर 1988 और जन्म का समय जो बताया हुआ है वो सुबह के सात बज के आठ मिनट। जन्म स्थान है कोलकाता, वेस्ट बंगाल। इन्होंने अपने विषय में कुछ बताया है कि my name is Nikita, I live in Kolkata. ये कोलकाता में ही रहती हैं। I am a B com graduate. इन्होंने अपना ग्रेजुएशन बी कॉम से किया हुआ है। साथ ही साथ I have done diamond grading course and baking classes. Baking classes और डायमंड ग्रेडिंग कोर्स भी इन्होंने किया हुआ है। तो आशा करता हूं कि मेरे जन्म के विवरण जिस अनुसार मैंने बताया आपने इस जन्म कुंडली का निर्माण कर लिया होगा। सबसे पहले मैं आपको इनके जन्मकाल के पंचांग से अवगत कराता हूं, फिर हम इनकी जन्म कुंडली की तरफ चलेंगे। तो इन्होंने शुक्रवार के दिन मार्गशीर्ष मास में कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि को पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र के चतुर्थ चरण में जन्म लिया है। मनुष्यगण है इनका, राशि इनकी singh बनती है जो कि अग्नि तत्व की राशि है। सूर्य इस राशि के राशिश बनते हैं और कुंडली जो इनकी बनती है वो dhanu लग्न की बनती है। तो अब आप देखिए कि dhanu लग्न की जन्म कुंडली है और राशि जो है वो singh है, तो अग्नि तत्व का लग्न है और अग्नि तत्व की राशि है। तो जब लग्नेश और राशिश तत्वता एक हो जाते हैं तो इसमें जन्म कुंडली को बल जाता है। अब इस कुंडली का सबसे बड़ा नकारात्मक पक्ष जो है वो लग्न है जीरो अंश पर। तो लग्न के जीरो अंश पर होने के चलते कहीं ना कहीं जातक के जीवन काल में परेशानियां जो है वो देखने में मिलेंगी। लग्नपति के जाकर के षष्ठ भाव में बैठना अवयोग होता है और ये जातक को जीवन काल में जीविकोपार्जन में संघर्ष कराता है। नवम भाव में देखा जाए तो चंद्रमा और केतु की युति बनी हुई है जो कि मानसिक अशांति देने का कारण बनता है। और लग्न में शनि का होना, dhanu लग्न की जन्म कुंडली में लग्नगत शनि होंगे तो ये जातक के प्रत्येक कार्यों को विलंबित करेंगे। लाइफ में जो चीजें हैं वो काफी हद तक डिले हो जाएंगी। भाग्यपति जाकर के बारहवें भाव में बैठे हैं, हालांकि सोलह अंश पर बैठे हुए वर्गोत्तम ही हैं। तो ऐसा जातक अगर अपनी आय का कुछ हिस्सा जो है वो धर्म में अगर व्यय करता है तो उसका भाग्य उसका सदैव साथ देता रहता है। चतुर्थ भाव में मंगल है जो कि आपको मांगलिक बनाते हैं, हालांकि उससे कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है। अगर जन्म कुंडली का मिलान बाकायदा हो जाए तो मांगलिक के होने से कोई परेशानी नहीं दिखाई पड़ती। सबसे पहले हाँ, इनका जो प्रश्न है उसकी तरफ मैं आपको लेकर के चलता हूँ। इन्होंने पहला प्रश्न किया है कि मेरी शादी होगी या नहीं, और अगर होगी तो कब होगी। देखिए, आपकी जन्म कुंडली में लग्न में शनि बैठे, अगर लग्न में शनि बैठ जाएं जाकर के या शनि का संबंध लग्न से बन जाए तो प्रत्येक चीजें जीवन काल में विलंबित तो हो जाती हैं। अब शनि की दृष्टि सप्तम पर पड़ेगी तो विवाह भी कहीं ना कहीं विलंबित ही माना जाएगा। आपकी कुंडली के सप्तम भाव के अधिपति जाकर के बारहवें भाव में बैठे हैं तो सप्तमेश का बारहवें भाव में जाना एक नेगेटिव पॉइंट हुआ। सप्तम भाव पर शनि की दृष्टि का पड़ना ये आपके विवाह को विलंबित करेगा। जन्म लग्न से आपका मांगलिक होना ये भी कुछ हद तक थोड़ा बहुत कारण बनेगा दाम्पत्य के डीले होने का। शुक्र जो कि दाम्पत्य के कारक हैं वो आपकी कुंडली में अच्छी स्थिति में बैठे हुए हैं और सप्तम भाव के अधिपति भी अनुराधा नक्षत्र में हैं जो कि विवाह को कुछ हद तक और विलंबित करा रहे हैं। लेकिन मुझे लगता है कि आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से विवाह के जो आपके योग हैं वो प्रारंभ लगभग 12 फरवरी से ही प्रारंभ हो चुके हैं। जैसे ही गुरु राशि परिवर्तन करते हैं तो आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से गुरु आपके नवम भाव में संचरण करेंगे और आपके विवाह के प्रबलतम योग बन जाएंगे। तो जो आने वाला एक वर्ष है वो आपके विवाह के योगों को लेकर के आ रहा है। अब देखिए, आपकी जन्म कुंडली के सप्तम भाव में शनि और मंगल की संयुक्त दृष्टि पड़ रही है, जिसमें हालांकि मंगल तो पंचमेश है लेकिन फिर भी शनि और मंगल की संयुक्त दृष्टि है। तो जब भी आपका विवाह हो बाकायदा जन्म कुंडली का मिलान करके ही आपका विवाह होना चाहिए, अन्यथा मैरिड लाइफ में कुछ हद तक प्रॉब्लम्स आपको देखने में मिल जाएंगी। तो पहला प्रश्न का तो जवाब ये हुआ कि आने वाला एक वर्ष अगर आप प्रयास करती हैं तो आपके विवाह के लिए है। आपके जन्म स्थान से नॉर्थ या साउथ डायरेक्शन से शादी का रिश्ता आने की संभावना है। कुछ हद तक इंटरकास्ट मैरिज होने के भी योग मैं यहाँ देख पा रहा हूँ। और भी कुछ चीज़ें हैं प्रेम भाव से संबंधित, वो मैं यहाँ बोलना नहीं चाहूँगा, लेकिन फिर भी जब भी आपका विवाह हो बाकायदा कुंडली मिला करके होना चाहिए। दूसरा प्रश्न आपने किया है, जीवन साथी क्या करता होगा, जॉब या बिजनेस। देखिए, ये इस, इस सवाल का जवाब मैंने पहले भी दिया है कि किसी भी व्यक्ति की जन्म कुंडली से उसके प्रोफेशन को एग्जैक्टली प्रिडिक्ट करना संभव नहीं होता है, क्योंकि एक ही ग्रह मल्टीपल प्रोफेशंस को प्रदर्शित करता है। तो आप अपने जीवन साथी के प्रोफेशन के विषय में पूछ रहे हैं, जो कि प्रिडिक्ट करना काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड भी हो जाता है और कुछ भी बोलना यहाँ पर काफ़ी मुश्किल हो जाता है। फिर भी आपकी जन्म कुंडली का जो चतुर्थ भाव है वो आपके सप्तम से दसवां होने के चलते पार्टनर की आजीविका को प्रदर्शित तो करता ही करता है। तो इस भाव में गुरु की राशि और मंगल यहाँ जाकर के बैठे हुए हैं, तो कहीं ना कहीं जॉब क्लास या जॉब करने से संबंधित जॉब या मेनली सर्विस क्लास आपके जीवन साथी मुझे दिखाई पड़ रहे हैं। तो जॉब से ही संबंधित मुझे लगता है कि आपके जीवन साथी जो है वो होने चाहिए। और तीसरा प्रश्न इन्होंने किया है, क्या आफ्टर मैरिज मैं कोलकाता में रहूंगी या फॉरेन सेटलमेंट होगा, जीवन साथी कहाँ का रहने वाला होगा। लगभग इनके जो प्रश्न है वो शादी से ही संबंधित हैं। आपकी कुंडली में लग्नपति बैठे हैं षष्ठ में, स्वदेशपति षष्ठ में, विदेशपति चतुर्थ में और परमानेंट विदेशपति नवम भाव में बैठे हैं। सप्तम भाव का स्वामी जाकर के बारहवें भाव में और बारहवें भाव का स्वामी जाकर के चतुर्थ भाव में बैठ करके सप्तम भाव को देख रहा है। नवमांश कुंडली में भी देखा जाए तो मंगल आपकी कुंडली के सप्तम भाव में है और चतुर्थपति जाकर के नवमांश में अष्टम में है। तो आपकी जन्म कुंडली जैसा मैंने बताया नॉर्थ या साउथ डायरेक्शन से आपके जीवन साथी हो सकते हैं और विवाह के बाद आपका बाहर जाने के योग ज्यादा प्रबलतम बनते हैं। तो मुझे लगता है कि आपके विवाह के बाद में आप अपने जन्म स्थान से दूर जाएंगी या दूर जाने के योग जो हैं वो बनते हैं और दूर जाना ही आपके लिए कहीं ज़्यादा अच्छा होगा। रही बात परदेश या विदेश, तो वो आपके ऊपर निर्भर, आपकी परिस्थितियों पर निर्भर करता है। जन्मस्थान से दूर जाने के योग होते हैं तो आप इंटर स्टेट भी जा सकते हैं और कंट्री के बाहर फॉरेन जाना चाहें तो वो भी, तो दोनों ही योग आपकी जन्म कुंडली में लगे हुए हैं। और जो जीवन साथी भी हैं वो मुझे लगता है कि नॉर्थ या साउथ और डिस्टेंस आपकी बर्थ प्लेस से जीवन साथी का दूर होना चाहिए, इस बात को भी आपकी जन्म कुंडली जो है वो प्रदर्शित कर रही है। और thank you so much Guruji, really great for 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 your time and analysis. Ji most welcome आपका। और आशा करता हूं कि जितने भी आपने प्रश्न किए थे उन प्रश्नों का जवाब आपको प्रॉपरली मिल गया होगा। कुछ उपाय हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूं। चंद्रमा और केतु की युति है, अगर आपके घर में शिवलिंग है तो घर में, नहीं तो नित्य शिवजी के मंदिर में जाकर के शिवलिंग पर दुग्ध मिश्रित जल अर्पित किया करिए। ये उपाय आपकी मानसिक शांति के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हनुमान जी आपके इष्ट देवता बनते हैं तो नित्य आप हनुमान चालीसा का 3 बार पाठ किया करिए और सूर्य भगवान को आप जल दीजिए। जब तक विवाह नहीं हो जाता, चाहे तो 13 गुरुवार का व्रत भी कर लीजिए और गुरुवार के दिन जल में एक चुटकी हल्दी डाल करके अगर आप स्नान करेंगे तो वो भी आपके लिए अच्छा होगा। रही बात किसी भी तरह के जेमस्टोन की, तो मैं अभी जेमस्टोन के पक्ष में नहीं जा रहा हूँ। एक बार आपका विवाह हो जाए उसके बाद हम जेमस्टोन के विषय में विचार करेंगे। अगर संभव हो आप कर सकें तो एक लो-, सोने का छल्ला बनवा करके गुरुवार के दिन राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर में धारण कर लीजिएगा। ये उपाय भी आपके लिए बेनिफिशियल होगा। तो यही 3-4 उपाय आप करिए। बाकी मुझे लगता है कि राहु की महादशा है, राहु की महादशा कुछ हद तक आगे बढ़ जाए और जब गुरु की दशा आपको प्रारंभ होगी तो गुरु की दशा आपके जीवन काल का कहीं एक श्रेष्ठ समय में आते हुए देखता हूँ। वैसे भी गु-, राहु पराक्रम भाव में बैठे हैं तो राहु की दशा में भी कोई ज़्यादा परेशानी नहीं है, परंतु चंद्रमा पर राहु की दृष्टि होने के चलते मानसिक अशांति और परेशानी आपके साथ बनी हुई है और राहु की महादशा में ये रहेगा। अगर ये ज़्यादा होता है तो एक लाजवर्त भी आप बनवा के चाहें तो धारण कर सकती हैं। अगर लाजवर्त धारण करना चाहें तो उसकी जो विधि है या जो भी चीज़ें हैं वो आप व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क करके हमारे कार्यालय में पूछ लीजिएगा। तो प्रिय दर्शकों, इस कुंडली के संबंध में मैं इतना ही कहना चाहूँगा। अगर आपको भी इस जन्म कुंडली में कुछ दिखता है और आप भी अपना विचार इस कुंडली के सं-, संदर्भ में कुछ रखना चाहें तो स्वागत है आपका, आप कमेंट सेक्शन में रख सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। नमस्कार।
फोन पर बात करके कुंडली दिखाने के लिए एवं jyotish से संबंधित अन्य सर्विसेज के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। साथ ही साथ अब आप मेरे अकाउंट को Facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका यूज़र नेम आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है।